कहा जाता है कि न्यूज़पेपर का आविष्कार योहानेस गुटेनबर्ग द्वारा पंद्रहवीं शताब्दी में किया गया था। हालाँकि कहा जाता है कि दुनिया का पहला समाचार पत्र रोम, यानी कि इटली में उनसठ ईस्वी पूर्व, यानी कि करीब 2100 साल पहले जूलियस सीजर द्वारा प्रकाशित की गई थी। और उस समाचार पत्र का नाम उन्होंने एक्टा डिउर्ना रखा, जिसका मतलब दिन भर की घटनाएँ रखना होता है। भारत में सबसे पहले अखबार का आविष्कार जेम्स ऑगस्टस हिक्की द्वारा किया गया है। इन्होंने सन 1780 ईस्वी में भारत में पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया था। भारत में इस समय कोई न्यूज़पेपर का स्वर्ण युग कहा गया है। भारत में अलग अलग समय पर अलग अलग तरह के पत्रकारिता का उपयोग किया गया है। जेम्स बकिंघम ने भारत में पत्रकारिता को लेकर के एक नया दृष्टिकोण के साथ साथ पत्रकारिता प्रथाओं की शुरुआत की, जिसमें स्थानीय लोग और उनके जीवन की समस्याओं का उल्लेख किया गया। कागज और प्रिंटिंग प्रेस के आविष्कार के बाद न्यूज़पेपर का चलन काफी तेजी के साथ बढ़ा। न्यूज़पेपर महत्वपूर्ण आविष्कार में से एक है। दुनिया भर में न्यूज़पेपर का इतिहास कई स्तरों में विभाजित है। दुनिया में सबसे पहले न्यूज़पेपर की शुरुआत यूरोप से की गई थी। न्यूज़पेपर के आविष्कार होने के बाद समय समय पर उसमें काफी सारे बदलाव किए गए। प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार होने से पहले न्यूज़पेपर को हाथ से लिखा जाता था और पहले के समय से लेकर कि अभी के समय तक न्यूज़पेपर को काफी महत्व दिया जाता है और इसका इस्तेमाल लोगों को सूचनाएँ प्रदान करने के लिए किया जा रहा है। भारत में सबसे पहला समाचार पत्र किसी भारतीय भाषा में 1818 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। उस समाचार पत्र का नाम दिग्दर्शक था, परंतु भारत में निर्विवाद रूप से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र संवाद कौमुदी था, जो कि 1821 के दशक में प्रकाशित हुआ था।